जी डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे आपसे chapter number 19 second year biology growth and development. Student, आज के इस टॉपिक में जो है हम बात करेंगे आपसे Mechanism of Developement के बारे में, और ये बातें आपसे ये करेंगे कि कैसे एक जानदार जो है वो डेवलप कर सकता है और कैसे वो एक, अ, सिंगल जाइगोट से है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बन जाता है। स्टूडेंट्स, मज़ीद वीडियोस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को भी फॉलो कर सकते हैं और कोई भी वीडियो देख सकते हैं। लिहाजा चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है कि कोई भी, अ, जो जर्म सेल्स हैं, स्पर्म और एग, ये आपस में कंबाइन कर जाते हैं और कंबाइन करने के बाद जो है ये एक जाइगोट बनाते हैं। अब जाइगोट जो है वो बार-बार मल्टीपल, अ, तरीके से डिवाइड करता है, मल्टी सेलुलर बॉडीज़ बनाता है और आपको एक इंडिविजुअल जो है वो नज़र आता है। लेकिन स्टूडेंट्स, ये आपको बात पता होनी चाहिए कि जो हमारे पास जाइगोट है इसके पास होता है कंप्लीट सेट ऑफ जीनोम, यानी इसके पास प्रॉपर क्रोमोसोम्स होते हैं। जैसे कि आपको पता है कि ये जो हमारा सेल था स्पर्म, ये वन एन था और ये जो हमारा एग था ये भी क्या था, वन एन था। तो ये वन एन, वन एन जो है वो जब डिवाइड करते हैं तो टू एन बॉडी बनती है, यानी 46 क्रोमोसोम्स जो हैं वो इस जाइगोट में आपको मिलेंगे। और डेफिनेटली बार-बार, अ, ये जो हमारे पास क्रोमोसोम्स होंगे ये, अ, डिवीजन करेंगे, डेफिनेटली ये सेल्स माइटोसिस करेगा और एक मल्टी सेलुलर बॉडी बनाएगा। तो वो, अ, जो क्रोमोसोम नंबर है, यानी कि जो पहले के हैप्लॉइड था, हैप्लॉइड था, अब डिप्लॉयड है, तो डिप्लॉयड रिटेन करेगा। यानी यहाँ पर इस अमल को हम कहेंगे कि जो माइटोसिस है वो हो रही है और माइटोसिस हो होकर मल्टी सेलुलर जानदार जो है वो बनता जा रहा है। इन दोनों के मिलने को स्टूडेंट्स आपको याद होगा, इसको हम फर्टिलाइजेशन के नाम से जानते हैं। और ये फर्टिलाइजेशन के नतीजे में ही आपको जो है वो एक बॉडी मिली थी जिसको आपने जाइगोट कहा था। और जाइगोट आपको पता है कि बहुत सी डिफरेंट सेल स्टेजेस से गुजरता है। जो लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी कि मोरुला बनता है, आ, मोरुला के बाद जो है वो, आ, ब्लास्टुला बनता है, फिर गैस्ट्रुला बनता है और फिर इस तरह से मज़ीद डेवलप होता हुआ न्यूरुला बनता है, यानी न्यूरुलेशन वगैरह हो जाती है और फिर एक embryo की शक्ल इख्तियार कर लेता है। आप इस बॉडी को, मल्टी सेलुलर बॉडी को embryo कह सकते हैं। और स्टूडेंट्स आपको याद होगा कि जो जाइगोट है जब वो डिवाइड करता है, यानी ये जो माइटोसिस का मैं आपको नाम बता रहा हूँ, लेकिन हमने डेवलपमेंटल बायोलॉजी में माइटोसिस नहीं कहना, इसको हमने क्लेवेज कहना है, ठीक है, इसको हम क्लेवेज कहेंगे। और ये जो आपको बहुत सी सेलुलर बॉडीज नज़र आ रही हैं, इनको आपने नाम देना है ब्लास्टोमेयर्स।
स्टूडेंट्स ब्लास्टोमेयर्स आप कहेंगे और ब्लास्टोमेयर्स को डेवलपमेंटल की स्टेज में आगे जाकर आप सोमाइट्स भी कह सकते हैं। यानी होता यही है माइटोसिस की तरह अमल, लेकिन इसको हम क्लेवेज कहते हैं। और स्पेशली हमने चिक में पढ़ा था कि चिक में जो एक डेवलपमेंट हो रही है, जो क्लेवेज हो रहा है, वो डिस्कॉइडल क्लेवेज है। तो ये बातें जो हैं वो याद रखने वाली हैं। स्टूडेंट्स अब यहाँ पर आपको जितने भी सेल्स नज़र आ रहे हैं, अब आप ये सोच सकते हैं कि आपको जितने भी सेल्स नज़र आ रहे हैं इन सब सेल्स के अंदर डेफिनेटली हर सेल में न्यूक्लियस है और इनके पास जो है कंप्लीट सेट ऑफ इंफॉर्मेशन है। यानी कि अब ये जो सेल्स हैं इनके पास प्रॉपर किस्म की इंफॉर्मेशन है जो कि डेफिनेटली जो पेरेंट्स से इनको मिली है। अब स्टूडेंट्स इसमें जो मैं बहुत इंटरेस्टिंग बात आपको ये बताऊंगा कि लेट्स से that कि अब मेरे पास जो है एक ये न्यूक्लियस है, लेट्स से that ये मैंने थोड़ा सा पिंकिश कलर में आपको न्यूक्लियस बना के दिखाया है। अब इस न्यूक्लियस में मैं डेफिनेटली क्रोमोसोम्स बनाऊंगा और ये मैं कुछ ग्रीन किस्म के जो है वो क्रोमोसोम्स बना रहा हूँ और कुछ मैं क्रोमोसोम्स जो है बना रहा हूँ रेड, रेड से, ठीक है। और स्टूडेंट्स मैं अब ये जो ग्रीन और रेड क्रोमोसोम्स हैं इनको मैं जो है वो नॉमिनेट करूँगा। मैं जो ग्रीन क्रोमोसोम्स हैं इनको मैं कहूँगा कि ये जो है एक्टिव नहीं है, ये आप कह लें सेट ऑफ है, और ये जो रेड क्रोमोसोम्स हैं ये एक्टिव हैं। तो याद रखिएगा डेवलपमेंट के दौरान लेट्स से दैट कि ये एक सेल है तो कुछ क्रोमोसोम्स जो हैं वो सेट ऑफ पे चले जाते हैं, यानी वो अपना जीनोम जो है वो शो नहीं करते हैं, they never make proteins, central dogma follow नहीं करते हैं। लेकिन कुछ क्रोमोसोम्स जो हैं दे गेट एक्टिव और वो अपना प्रोटीन बनाते हैं और सेल को सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं और जिस किस्म का सेल बनाना होता है। तो समझ लें कि जब ये मल्टी सेलुलर बॉडी है इसमें कुछ जो सेल्स हैं वो क्या हैं, एक्टिव हैं, लेकिन कुछ सेल्स जो हैं सेट ऑफ हो चुके हुए हैं, यानी उनका जीनोम जो है वो काम नहीं कर रहा है। स्टूडेंट्स अब मैं जो आपको इस लेक्चर में बातें समझाने वाला हूँ वो इम्पोर्टेंस की मैं आपको बातें समझाने वाला हूँ। यानी आज के लेक्चर में मैं आपको इम्पोर्टेंस बताऊंगा दो चीज़ों की, एक तो न्यूक्लियस की क्या इंपॉर्टेंस है और दूसरी इंपॉर्टेंस स्टूडेंट साइटोप्लाज्म की क्या इंपॉर्टेंस है। यानी साइटोप्लाज्म भी जो है वो डेफिनेटली इंपॉर्टेंस किस चीज़ की हम जो बात करेंगे इंपॉर्टेंस की, दैट इज़ बेसिकली डेवलपमेंट। तो हम डेवलपमेंट में जो है ये बात कर सकते हैं कि डेवलपमेंट के दौरान आ, क्या इंपॉर्टेंस है न्यूक्लियस की और साइटोप्लाज्म की। तो आज का हमारा बेसिकली लेक्चर यही होगा। ये इंट्रो था लेक्चर का जो मैंने आपको दे दिया है। स्टूडेंट्स 1892 में एक साइंटिस्ट था, उसका नाम था Hans Dietrich, Hans Dietrich. और इसने क्या किया कि इसने एक सी अर्चन लिया अब सी अर्चिन जो है याद रखिएगा एक समंदर में रहने वाला जानदार है। स्टूडेंट्स, जैसे कि आप ये अब पिक्चर में देख सकते हैं, ये आपको सी अर्चिन जो है वो नज़र आ रहा है, ठीक है, this is sea urchin. लेकिन इसको ये तो आपको एक एडल्ट जो है वो जानदार नज़र आ रहा है। मैं बात कर रहा हूँ इसको बहुत छोटी सी स्टेज में जो है डेस्ट्रिच ने लिया। अब आपको स्टूडेंट्स ये नज़र आ रहा है कि this is called as two cell stage, यानी कि इसमें अब जो जायगॉट था अब उसमें एक क्लेवेज आ गया है, ठीक है, और इस क्लेवेज में क्या हुआ है कि अब एक सेल जो है वो दो में डिवाइड हो चुका हुआ है, ठीक है। So this this is called as two cell stage. अब इसमें स्टूडेंट्स ने क्या किया कि इन दोनों सेल्स को, क्लेवेज में ये होता है कि माइटोसिस में तो दोनों सेल्स जो है वो सेपरेट हो जाते हैं ना, क्लेवेज में आपस में इकट्ठे रहते हैं यानी जुड़े हुए रहते हैं। तो यहाँ पर इसने क्या किया हुआ है कि यहाँ पर इसने you can say कि uh, यहाँ से दोनों सेल्स को यहाँ से अलहदा कर दिया, यानी ये जो इसका एक क्लेवेज पॉइंट है, ये जो क्लेवेज फरो है, यहाँ से इसने क्या किया दोनों सेल्स को एक सेपरेट कर दिया, और सेपरेट करने के बाद इसने क्या किया कि इन दोनों सेल्स को अलहदा अलहदा कर दिया और उनको डेवलप होने दिया। तो वेरी इंटरेस्टिंगली स्पीकिंग कि दोनों जो सेल्स थे ये एक embryo में डेवलप हो गए, यानी दोनों के सेल्स के न्यूक्लियस के अंदर जो थी एक जेनेटिक इन्फॉर्मेशन थी कि दोनों ने embryo में अपने आप को तब्दील कर लिया, यानी कोई मिसहैप नहीं हुआ। तो स्टूडेंट्स अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे ये जो सी अर्चिन है after the a lot of divisions, ये अब लार्वा में फोर आर्म लार्वा आपको नज़र आ रहा है, ये फोर आर्म लार्वा में तब्दील हो गया। यानी कि अब वो जो हमारे पास सिनेरियो था, यानी टू सेल स्टेज से अब मल्टी सेलर स्टेज में आया और दोनों सेल्स, यानी कि अब जो कि एक लार्वा हमें मिलना था, एज अ रिजल्ट उसने जब वो टू सेल स्टेज के ऊपर दोनों सेल्स को अलहदा किया तो हमें दो लार्वा मिल गए। तो ये एक कामयाब रिसर्च थी और इसने काफ़ी तहलका मचा दिया। और स्टूडेंट ये जो हांस डेस्ट्रिच था, इसकी इस रिसर्च से ये बात साबित हुई, कंक्लूजन निकला कि जो दोनों सेल्स हैं जो कि उसने अलहदा कर दिए थे, इन अलहदा किए जाने वाले सेल्स में तकरीबन सारी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन मौजूद थी जो कि एक लार्वा बना सकती। तो that was a great research. और हम कह सकते हैं कि यहाँ पर Mechanism of Developement में डेस्ट्रिच की जो है एक इस रिसर्च को जो है वो काफ़ी पजीराई मिली। और स्टूडेंट्स इस इस डायग्राम में भी आपको अब ये बात टोटली नज़र आ रही है कि कैसे दो सेल जो हैं वो दो सेल्स इंडिविजुअली अलहदा अलहदा कर दिए गए, उनके ब्लास्टूला आपको बनाते नज़र आ रहे हैं, कैसे ये दो लार, लार्वा हाफ साइज हाफ साइज के आपको बनते हुए नज़र आ रहे हैं। स्टूडेंट्स अब हम बात करेंगे नेक्स्ट साइंसदान की, that is Hans Spemann. और ये जो हांस स्पेमन है ये बेसिकली आप कह लें कि he is very comparatively known embryologist, German embryologist हैं, जिन्होंने नोबेल प्राइज़ भी लिया 1935 में, discovery for the embryonic induction, यानी एम्ब्रियोनिक इंडक्शन के ऊपर जो है इनको नोबेल प्राइज़ मिला 1935 में। तो इन्होंने भी एक एक्सपेरिमेंट जो है वो कंडक्ट किया था न्यूट के ऊपर, सैलामेंडर का जो है embryo है उसके ऊपर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। तो क्या एक्सपेरिमेंट किया था उसको समझने की कोशिश करते हैं।
स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको ये न्यूएट का जो है कह लें कि embryo नज़र आ रहा है, राइट। ये embryo जो है आप कह लो कि ये जो आपको एक वाइट सा पोर्शन नज़र आ रहा है इसको grey crescent कहते हैं, और ये इसका एक डेफिनेटली एग का एनवेलप है और ये न्यूक्लियस है। और grey crescent को उन्होंने ये जो है आपको ये एक थ्रेड नज़र आ रहा है, इसको हम कहेंगे हेयर लिगेचर। और इस हेयर लिगेचर की मदद से उन्होंने क्या किया है कि इस न्यूएट के यानी सैलामेंडर के embryo को जो है लहदा लहदा कर दिया है। और इसको लहदा करने के बाद आप देख सकते हैं कि इसको ज़ोर से बांधा हुआ है, और यहाँ पर ये जो दूसरी साइड है इसमें क्या हो रहा है कि सेल डिवाइड कर रहे हैं प्रॉपरली, लेकिन इस साइड पे जो है वो सेल डिवाइड नहीं कर रहे हैं, इस पे प्रॉपरली सेल डिवीजन नहीं हो रही है। स्टूडेंट, इस रिसर्च की मज़ेदार बात ये कि एक साइड जो है वो डिवाइड कर रही है, यानी जो न्यूक्लियस वाली साइड थी उसमें क्लेवेज हुआ और प्रॉपरली सेल डिवाइड करते रहे, लेकिन grey crescent जो है डिवाइड कर दिया गया साइड से, इधर भी है और इधर भी है grey crescent, इसे grey crescent कहते हैं, याद रखिएगा। तो लेकिन यहाँ पर चूंकि न्यूक्लियस नहीं था तो यहाँ पर डिवीजन नहीं हो रही थी। तो स्टूडेंट, सीन ये हुआ कि जब 16 सेल स्टेज आई, यानी 16 सेल स्टेज का मतलब है कि जब टोटल क्लेवेज आते हुए 16 सेल स्टेज आ गई, यानी 16 सेल सेल जो है वो हो गए, तो एक सेल जो है वो माइग्रेट करके इधर चला गया। तो एक सेल जब माइग्रेट करके इधर चला गया तो डेफिनेटली ये embryo आपको थोड़ा सा बड़ा नज़र आ रहा है और ये embryo अब छो-, आपको छो-, थोड़ा सा छोटा नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर लेट डेवलपमेंट स्टार्ट हुई है। तो that was quite kind of a process जिसमें स्टडी ये किया गया कि न्यूक्लियस जो है वो जीनोम रखता है, वो प्रॉपर तरीके से जो है वो आ, होना चाहिए, अगर वो नहीं होगा तो डेफिनेटली डेवलपमेंट नहीं होगी। तो यानी कि यहाँ पर क्या वो बताना चाह रहे हैं स्पेमन कि एक साइड पे आपने एक एग से, एक एग से जो है आपने दो embryo यहाँ पर भी तैयार कर लिए हैं। यानी हम अगर हम पिछले एक्सपेरिमेंट की तरफ देखें जो कि Hans Dietrisch का एक्सपेरिमेंट था स्टूडेंट्स, उसमें तो आपने देखा कि उसने तो दोनों सेल्स को क्लेवेज सेल को लहदा कर दिया था और उसमें फिर डेवलपमेंट चेक की थी तो उन्होंने दो सी अर्चिन के लार्वा डेवलप कर लिए थे। लेकिन यहाँ सैलामेंडर के जो हैं दो एम्ब्रियोज जो हैं वो डेवलप करके दिखा दिए गए हैं। फिर उन्होंने एक और एक्सपेरिमेंट किया, that was experiment B. Student, अब एक्सपेरिमेंट बी में ये किया गया कि अब यहाँ पर डेफिनेटली एक साइड जो है वो ए न्यूक्लिएटेड साइड है, यानी एक तो इसमें न्यूक्लियस नहीं था, इसमें तो न्यूक्लियस था और ये डेवलपमेंट होती गई और फिर एक सेल माइग्रेट कर गया और यहाँ लेट डेवलपमेंट हुई और यहाँ तो विद इन टाइम डेवलपमेंट हो रही थी। लेकिन अब जो आपने हेयर लिगेचर से उन्होंने किया, उन्होंने क्या किया कि जो न्यूएट का एग था उसको कुछ इस तरीके से टाइट किया कि जो grey crescent था वो एक साइड पे रह गया और जो न्यूक्लिएटेड हिस्सा था वो एक साइड पे रह गया। तो इसका नतीजा क्या हुआ कि डेफिनेटली यहाँ पर तो क्लेवेज प्रॉपर होना था और इस साइड पे जो है डेफिनेटली क्लेवेज प्रॉपर नहीं हुआ। तो आप कह सकते हो कि जिस साइड पे क्लेवेज जो है वो प्रॉपर हो रहा था वो साइड जो है वो टोटली डेवलप कर गई। ये थोड़ी सी डायग्राम फ्लिप्ड है, तो ये साइड डेवलप कर गई और ये वाली साइड जहाँ grey crescent था यानी ए न्यूक्लिएटेड पार्ट और grey crescent सारा का सारा इधर है, तो ये एक बेली टिश्यू जो था वो बन गया।
यानी एक साइड जो थी वो बेली टिश्यू में डेवलप हो गई और दूसरी साइड जो थी वो नॉर्मली डेवलप हुई इनटू अ embryo. सो ये दो एक्सपेरिमेंट्स जो हैं grey crescent की इंपॉर्टेंस का भी बता रही हैं, और दूसरा यहाँ पर डेफिनेटली एक 16 सेल स्टेज के ऊपर एक सेल जो है लेट माइग्रेट करके दोबारा एक, you can say कि डेवलपमेंट जो है वो इंड्यूस करवा रहा है। तो ये, uh, जो स्पेमन के एक्सपेरिमेंट्स थे, uh, they really bring kind of evolution in the in the field of developmental biology. अच्छा स्टूडेंट्स, एक चीज़ मैं थोड़ी सी आपको ऐड करना चाहूँगा। अभी मैंने आपसे कहा कि ये चीज़ थोड़ी क्रॉस में है, तो इसमें I am gonna say you this कि यहाँ पर थोड़ा सा मिसकॉन्सेप्ट है कि ये जो grey crescent है बेसिकली आपको नज़र आ रहा है कि वो इस साइड पे है, which is which is the lower side you can say, और ऊपर वाली साइड पे प्रॉपर सेल डिवीजन हो रही है एंड न्यूक्लियस था and things are going on. लेकिन स्टूडेंट्स एक चीज़ आप नोटिस कीजिएगा कि यहाँ पर जो है आ, ये एक बेली टिश्यू बन गया है, लेकिन जो grey crescent वाली जगह थे वहाँ पर एक सेल लेट यानी थोड़ी अरसे के बाद माइग्रेट किया, जैसा कि यहाँ पर माइग्रेट किया था। तो सिनेरियो क्या हुआ कि वो एक प्रॉपर embryo में जो है वो डेवलप कर गया, यानी grey crescent जो है आपको इसके एक्सपेरिमेंट नंबर थर्ड में जो है वो इम्पोर्टेंस मैं आपको बताऊंगा। सो अब हम एक्सपेरिमेंट नंबर स्पेमन के एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री की बात करते हैं, जिसमें वो grey crescent की इंपॉर्टेंस बताता है। स्टूडेंट्स एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री में जो है स्पेमन ये बताना चाह रहे हैं कि अगर हमने सैलामेंडर का न्यूट का एक embryo लिया, embryo जो है वो डेवलप कर गया into a sixteen cell stage, four cell stage, eight cell stage, sixteen cell stage. अब ये जो स्टेज आपको नज़र आ रही है that is called sixteen cell stage. अब इस स्टेज के ऊपर क्या हुआ कि उसने क्या किया कि आ, इन सब एग्स को जो है उसने अलहदा किया और फिर क्या देखा उसने कि हर सेल जो है जो कि अलहदा था, उसके पास कंप्लीट जीनोम था, वो डेवलप हो गया एक embryo में, ये भी डेवलप हो गया embryo में, यानी कि 16 के 16 सेल जो हैं ये embryo में डेवलप होने के मुतहम्मिल निकले, यानी कि वो embryo में डेवलप हो सकते हैं, ये उसने कहा। लेकिन उसने इस एक्सपेरिमेंट में एक और बात की कि अगर ये 16 सेल्स हैं, इनमें से अगर कोई सेल ऐसा है कि जिसमें grey crescent नहीं है, grey crescent नहीं है, यानी नो grey crescent present, तो वो सेल जो है वो डेवलप तो हुआ, वो सेल जो है वो डेवलप तो हुआ, लेकिन into abnormal cell like bodies, abnormal cell like bodies. तो ये बात बहुत ज़बरदस्त किस्म के सामने आई कि जो ग्रे क्रीसेंट है वो नॉर्मल सेल की डिवीजन के लिए, वो नॉर्मल सेल की ग्रोथ के लिए जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। So that was a kind of an experiment जिसमें जो स्पेमन था वो ग्रे क्रीसेंट की इंपॉर्टेंस के बारे में बता रहा था कि अगर सेल में ग्रे क्रीसेंट नहीं होगा तो वो सेल जो है वो डिवाइड नहीं करेगा। यानी इस डायग्राम में भी आप कह सकते हो कि यहाँ पर ग्रे क्रीसेंट है और let's say that कि यहाँ पे भी न्यूक्लियस नहीं है, ये ये न्यूक्लिएटेड पार्ट है, लेकिन 16 सेल डिवीजन के बाद कुछ एक सेल यहाँ माइग्रेट करेगा, यानी जीनोम माइग्रेट करेगा। तो लुक एट that, जो कि ग्रे क्रिसेंट यहाँ पर था और ये एक नॉर्मल एम्ब्रियो में डेवलप हो रहा है, लेकिन ऊपर वाली बॉडी चूँकि यहाँ ग्रे क्रिसेंट नहीं है, ये डेवलप नहीं हो रही। लेकिन उसने पहले वाले एक्सपेरिमेंट में देखें ग्रे क्रिसेंट को जो है वो अलहदा अलहदा हाफ ऑफ कर दिया हुआ है और काफ़ी अरसे बाद जो ए न्यूक्लिएटेड पार्ट में सेल माइग्रेट किया और उसके बाद ये तो अपने with in time embryo develop हुआ, लेकिन ये लेट embryo डेवलप हुआ। तो लिहाजा ये तीन एक्सपेरिमेंट्स जो हैं जो भी आपको मैंने दिखाए बताए, ये प्रूव करते हैं कि जो स्पेमन था उसने तीन एक्सपेरिमेंट से ग्रे क्रीसेंट की इम्पोर्टेंस का एक जवाज़ पैदा किया कि डेवलपमेंट में जो है वो ग्रे क्रीसेंट रिक्वायर्ड है। तो लिहाजा ये जो तीन एक्सपेरिमेंट्स थे, हम हमें क्या कंक्लूजन्स मिलते हैं इसके ऊपर, हम उस पर बात करते हैं। दो कंक्लूजन जो इस बेस पर हमें मिलते हैं वो ये हैं कि all cell contain the same nuclear information, मतलब जीनोम सबके पास एक जैसा है, सबके पास इंफॉर्मेशन होती है सेल्स के पास अगर उनके पास न्यूक्लियस है तो। In in the grey crescent area, यानी जो ग्रे क्रीसेंट एरिया जो कि एक साइटोप्लाज्मिक जगह है, cytoplasm contain information essential for the development, यानी ग्रे क्रीसेंट एक वो जगह है, एक वो पिगमेंट फ्री एरिया है या कह लें कि जो विद इन टाइम जो है वो अपेयर होता है, it appears in at really time of fertilization. So in the half lacking grey crescent no further development takes place, यानी ये एक पिगमेंट फ्री एरिया होता है ग्रे क्रीसेंट जो कि at the time of development आपको नज़र आता है, लेकिन ये रिक्वायर होता है, अगर ये ना हो तो शायद डेवलपमेंट का प्रोसीजर नॉर्मल तरीके से जो है वो नहीं हो सकता, यानी डेवलपमेंट जो है वो नॉर्मल नहीं होती। तो ये एक ज़बरदस्त कह लें कि कह लें कि कंट्रीब्यूशन थी स्पेमन की जो उसने हमें बताई और हमें उसने बताया कि डेवलपमेंटल प्रोसेस में जो है ग्रे क्रीसेंट की क्या अहमियत है। तो स्टूडेंट्स अब दो एक्सपेरिमेंट्स हमने पढ़े जो कि स्पेमन के तीन एक्सपेरिमेंट्स हैं जिनमें ग्रे क्रीसेंट की इंपॉर्टेंस और हांस डिस्ट्रिच के जो हैं वो डेफिनेटली सी अर्चिन को लेकर, उसके लार्वा, उसके एग को लेकर, उसके क्लेवेज को लेकर जो है एक्सपेरिमेंट है, और उसमें दो नॉर्मल बॉडीज़ का जो है वो बनना है। तो that was a great contribution for the mechanism of development you can say. So अब चलते हैं इस लेक्चर के थोड़े इख्तितामी पहलू की तरफ। स्टूडेंट्स, अब सारी बहस जो मैंने आपसे की इसमें दो सवाल जो हैं वो पैदा होते हैं। एक तो सवाल ये है कि अगर सारे सेल्स के पास सारे न्यूक्लियर मटेरियल होता है, जीनोम होता है, तो फिर क्या ऐसी वजह है कि सेल डिफ्रेंशिएट कर जाती हैं, यानी एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, अलहदा हो जाते हैं, क्या ऐसा रीज़न है? पहला कंक्लूजन तो हम ये निकाल सकते हैं कि जब क्लेवेज होता है तो साइटोप्लाज्मिक सेग्रीगेशन होती है, यानी जब एक जायगोट होता है उसका जो बहुत सा साइटोप्लाज्म होता है जब वो सेपरेट हो रहा होता है तो शायद जिस जिस सेल के पास जो जो साइटोप्लाज्म आता है उसके पास कोई साइटोप्लाज्मिक डिटर्मिनेंट्स आते हैं, तो वो साइटोप्लाज्मिक डिटर्मिनेंट्स जो हैं वो डिसाइड करते हैं कि सेल ने क्या करना है, क्या बनाना है, क्या होना है। तो क्लेवेज के दौरान साइटोप्लाज्मिक सेग्रीगेशन यानी साइटोप्लाज्म का जो है वो अलहदा होना इस बात को डिफाइन करता है कि सेल का फेट क्या होगा, सेल कैसे बनेगा। और दूसरी बात स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि जो नेबरिंग सेल्स होते हैं उनकी वजह से कुछ इंड्यूस हो जाता है सेल में, यानी कुछ चेंजिंग्स ब्रिंग इन होती हैं, यानी आसपास के जो सेल सिग्नल सिग्नल हो रहे होते हैं, आसपास के सेल्स जो हैं एक दूसरे को इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं कि आप ऐसा कर लो, ये कर लो, वो कर लो, इसे सेल सिग्नलिंग कहते हैं या सेल इंट्रैक्शंस कहते हैं। तो ये भी जो है हो रही होती है। तो ये दो वजूहात फ़िलहाल अभी समझ में आती हैं कि क्लेवेज के दौरान जो साइटोप्लाज्मिक यू नो डिफ्रेंसिएशन हुई है, साइटोप्लाज्मिक सेग्रीगेशन हुई है, उसमें कुछ डिटर्मिनेटिव हिस्से थे, कुछ डिटर्मिनेंट्स थे जिन्होंने डिसाइड करना है कि अब सेल जो है वो किस तरह क्या डिवाइड करेगा। और दूसरा जो आसपास के सेल्स हैं, नेबरिंग सेल्स हैं, उन्होंने इंडक्शन करनी है, उन्होंने बताना है कि आपने सेल ने किस तरह क्या डिवाइड करना है और इंटरेक्शन वगैरह क्या होगी। सो ये एक कमाल की इंफॉर्मेशन साइंसदानों के हाथ लगी है और उसकी बेस पे जो है फिर मज़ीद कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं। अब स्टूडेंट्स वो एक्सपेरिमेंट्स क्या हैं मैं आपको बता देता हूँ। स्टूडेंट्स वो वो एक्सपेरिमेंट्स ये हैं कि role of cytoplasm in development जो है इसको डिस्कस किया जाएगा और ये मेरा अब अगला लेक्चर होगा जिसमें मैं आपसे बात करूंगा कि साइटोप्लाज्म की जो डेवलपमेंट है वो आखिर कैसे ज़रूरी है, मतलब साइटोप्लाज्म क्यों ज़रूरी है डेवलपमेंट में और किस किस लिहाज से ज़रूरी है, तो इसके ऊपर मैं आपको बात करूंगा। इसके अलावा role of nucleus in development, इसके ऊपर भी मैं आपसे बात करूंगा और इसमें कुछ एग्जांपल्स को लेकर इसमें भी हम इंशाल्लाह आपको बताने की कोशिश करेंगे कि आपको पता लगे कि Mechanism of Developement जो है it's a very interesting phenomena. Mechanism of development जो है it's a very interesting phenomena जो आपको बताया जा सकता है, जिसमें आपको समझ में आ सकती है कि आखिर डेवलपमेंट किस तरह हो रही होती है। सो स्टूडेंट दैट्स इट। अभी सब्सक्राइब किए बगैर आपने कहीं नहीं जाना है, मेरा चैनल सब्सक्राइब लाजमी कर लें और इसके अलावा बेल आइकन को हिट करें ताकि सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें, मेरी कौन सी वीडियो अपलोड हो रही है इस चैनल पे।
और इसके अलावा आप अपने दोस्तों से मेरी ये वीडियो लाजमी शेयर कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी information related the Dietrich experiment and the Spemann experiment मैंने आपको बताया। तो मज़ीद वीडियोस के लिए जो है मेरे साथ जुड़े रहिए। थैंक यू सो मच। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और डिस्क्रिप्शन देखते जाइएगा, सारी डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक्स दिए हुए हैं ताकि आपको ईजी हो जाए कोई भी वीडियो ढूंढना, मालूम करना। So that's it. GS ACADEMY को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.